एक कमेंट्स मैंने रिसीव किया था रामी जी का। सबसे पहले मैं उन्हें थैंक्स देना चाहती हूँ कमेंट्स करने के लिए। कमेंट्स उनका ये था कि जो परचेज बिल होते हैं एंड सेल्स बिल होते हैं, उसमें जो हम स्टॉक हम क्रिएट करते हैं तो स्टॉक के एक पार्ट कोड होते हैं। जैसे कि स्टॉक का आइटम कोड होता है तो स्टॉक का आइटम कोड हमें कैसे क्रिएट करना है, ये उनकी क्वारी थी। सपोज़ कीजिए आपके कंपनी में थाउजेंड या फिर टू थाउजेंड आइटम्स हैं तो उसमें जब आप एंट्री करते हैं तो आपको डिफ़िकल्टी होती है आइटम को सर्च करना बाय नेम से। तो उसके लिए इस काम को इजी करने के लिए हम आइटम का कोड बनाते हैं, जिसको कि आइटम पार्ट कोड कहते हैं। तो उसको कैसे क्रिएट करना है, आज के वीडियो में हम यही डिस्कस करने वाले हैं एंड यही देखने वाले हैं कि कैसे आपको अपने स्टॉक आइटम के लिए आइटम कोड को जनरेट करना है। आज हम देखने वाले हैं प्रैक्टिकली इस वीडियो में मैं आपको करके बताऊंगी एंड विथ एग्जांपल कुछ आइटम्स में क्रिएट करके बताऊंगी, सो दैट ये जो कन्फ्यूज़न है आपकी क्लियर हो जाएगी कि कैसे आपको आइटम का पार्ट कोड या फिर आइटम कोड क्रिएट करना है tally prime में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आप सभी लोगों से, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं एंड न्यू व्यूअर हैं तो मेक श्योर मेरे चैनल को लाइक कर लीजिए एंड जितना हो सकता है उतना मेरे चैनल को आप शेयर कीजिए। आप मेरे चैनल को अपने फ्रेंड सर्कल में, अपने अराउंड पीपल में एंड उन सभी लोगों को शेयर कर सकते हैं जो tally prime का एंड अकाउंट्स का वर्क सीखने में इंटरेस्टेड हैं। उन सभी लोगों को आप मेरे चैनल को शेयर कर सकते हैं। साथ ही Tally एंड अकाउंट से रिलेटेड किसी भी टाइप की कोई भी कंफ्यूजन है आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, डेफिनेटली उसका सोल्यूशन एंड रिप्लाई मैं आपको दूंगी। तो चलिए देखते हैं कि कैसे हमें tally prime में आइटम कोड को जनरेट करना है। यहाँ पे देखिए मैंने एक छोटी सी डिटेल प्रिपेयर की है सो दैट मैं आपको एक्सप्लेन कर सकूँ। यहाँ पे मैंने जो प्रोडक्ट है उसका इमेज रखा हुआ है एंड उसी के जस्ट नेक्स्ट में इस प्रोडक्ट का आपको बिल ऑफ मटेरियल शो हो रहा है। तो देखिए ये जो बिल ऑफ मटेरियल है इसमें सारे डिटेल आपको शो हो रहे हैं, सीरियल नंबर, कितने इसमें कंपोनेंट्स यूज़ हुए हैं वो। एंड यहाँ पे देखिए एक कॉलम आपको शो हो रहा है आइटम कोड का, जिसको कि हम पार्ट कोड भी कहते हैं प्रोडक्ट का, ये आपको शो हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए जो पार्ट कोड होता है, हर कंपनी अपने कन्वेंस के अकॉर्डिंग अपने काम को इजी करने के लिए पार्ट कोड या फिर आइटम कोड को जनरेट करती है। तो ये part code and item code कैसे आपको अपने प्रोडक्ट का जनरेट करना है tally prime में, ये हम देखेंगे। तो चलिए tally prime ओपन कर लेते हैं। Tally prime ओपन करने के बाद आपको गेटवे ऑफ Tally से क्रिएट पे जाना है एंड क्रिएट पे जाने के बाद इन्वेंट्री मास्टर्स के अंडर में स्टॉक आइटम हम ओपन कर लेंगे एंड यहाँ से हम अपने स्टॉक आइटम को क्रिएट करेंगे। तो मैं यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर लेती हूँ। यहाँ पे देखिए मैं अपने प्रोडक्ट का जो नेम है वो कॉपी पेस्ट कर लेती हूँ। उसके बाद जो सबसे मेन ऑप्शन है वो ये है एलियास। यहीं पे हमें अपने प्रोडक्ट का कोड फीड करना है। तो यहाँ से देखिए इस प्रोडक्ट का जो कोड है, आइटम कोड ये है, यही मैं कॉपी पेस्ट यहाँ पे कर लेती हूँ एंड एंटर प्रेस कर लेंगे। अब देखिए जो ऊपर आपको प्रोडक्ट शो हो रहा है उसका ये पार्ट कोड है, एलियास में आपको शो हो रहा है, यहीं पे आपको टाइप करना होता है। अंडर हम रखेंगे प्राइमरी में, या फिर आप इसका जो है ग्रुप भी क्रिएट कर सकते हैं, जैसे कि ये बेयरिंग का प्रोडक्ट है तो एल्ट सी प्रेस करके यहीं से हम बेयरिंग का ग्रुप क्रिएट कर लेते हैं। तो देखिए अंडर प्राइमरी में आपको रखना है, यहाँ पे हमने बेयरिंग का जो है ग्रुप क्रिएट कर लिया है। अब जितने भी बेयरिंग के रॉ मटेरियल्स होंगे या फिर प्रोडक्ट के नेम होंगे उसी में हम फीड करेंगे। उसके बाद यूनिट्स हम पीसेस ले लेंगे, GST एप्लीकेबल होगा and set alter GST yes कर लेंगे। डिस्क्रिप्शन में आपको जो भी आपका प्रोडक्ट का नेम है आप वो रख सकते हैं एंड इस प्रोडक्ट का एचएसएन कोड आपको रख लेना है। टैक्सेबल में टैक्सेबिलिटी एंड जो भी इसका टैक्स रेट है 18% टैक्स में यहाँ पे अप्लाई कर लेती हूँ। सो इस टाइप से हमने पहला प्रोडक्ट क्रिएट कर लिया है। सेम वे से हम सेकंड प्रोडक्ट क्रिएट कर लेंगे। तो सेकंड प्रोडक्ट को मैं यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर लेती हूँ। बेयरिंग असेंबली हम यहाँ पे क्रिएट कर रहे हैं। इसका देखिए आइटम कोड है, उसको मैं कॉपी पेस्ट एलियास में कर लेती हूँ। एंड अंडर हमें क्या रखना है, बेयरिंग रखना है, जो हमने भी ग्रुप क्रिएट किया था वो। एंड यूनिट्स आप पीसेस रख सकते हैं, नंबर रख सकते हैं, GST एप्लीकेबल होगा। डिस्क्रिप्शन में जो भी प्रोडक्ट का नेम है वो रख लीजिए, एचएसएन कोड एंड यहाँ पे टैक्सेबिलिटी में टैक्सेबल एंड 18% टैक्स अप्लाई करते हुए जो भी आपके प्रोडक्ट का GST रेट होगा वो आप अप्लाई कर लीजिएगा। थर्ड वाली आइटम हम क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं कॉपी एंड पेस्ट कर लेती हूँ। तो यहाँ देखिए इस प्रोडक्ट का जो आइटम कोड है वो हम यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, आप चाहें तो टाइप भी कर सकते हैं। अंडर हमें रखना है बेयरिंग के जो हमने ग्रुप क्रिएट किया था, यूनिट्स में हम पीसेस ले लेंगे एंड GST में एप्लीकेबल होगा। डिस्क्रिप्शन में जो प्रोडक्ट का नेम है वो एचएसएन कोड एंड टैक्सेबिलिटी में टैक्सेबल एंड 18% आप यहाँ पे टैक्स अप्लाई कर लीजिए। जो भी आपके प्रोडक्ट का टैक्स रेट है वो आप अप्लाई करके आप अपने आइटम को क्रिएट कर लीजिए। सो इस टाइप से आपको वन बाय वन सारे प्रोडक्ट को क्रिएट कर लेना है। यहाँ पे कॉपी पेस्ट हम कर लेते हैं एंड जो आइटम कोड है देखिए यहाँ पे एलियास में सबसे मेन आपको याद रखना है, एलियास में जो आइटम कोड है आप वहाँ पे पेस्ट कर लीजिए एंड यहाँ पे GST एप्लीकेबल करते हुए एचएसएन कोड एंड then यहाँ पे टैक्सेबल में taxability and 18% tax apply करते हुए हम इस प्रोडक्ट का जो है आइटम क्रिएट कर लेंगे। इसके बाद देखिए इसी टाइप से सेम वे से आपको सारे प्रोडक्ट को वन बाय वन क्रिएट कर लेना है एंड एलियास में आपको आइटम कोड रखना है एंड इस टाइप से जैसे मैंने आपको इंस्ट्रक्शन दिया बताया जैसे उसी टाइप से आप वन बाय वन क्रिएट कर सकते हैं अपने प्रोडक्ट को। प्रोडक्ट का जो आइटम कोड होता है आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। चलिए मैं एक और आपको एग्जांपल शो करती हूँ। तो गेट यू अप टैली से अगेन हम क्रिएट पे जाएंगे एंड then उसके बाद स्टॉक आइटम पे जाएंगे। अब मैं यहाँ पे क्रिएट कर रही हूँ इलेक्ट्रिकल विंच जो कि मशीन होती है।
उसका हम यहाँ पे नेम क्रिएट कर रहे हैं। एलियास सपोज कीजिए इसका आइटम कोड 8425 है। देखिए यहाँ पे 4 डिजिट का इसका आइटम कोड है। अंडर हमें रखना है, प्राइमरी में हम रख लेते हैं। अगर आप इसका ग्रुप नहीं क्रिएट करना चाहते तो आप प्राइमरी में रख सकते हैं। एंड यहाँ पे यूनिट्स में हम पीसेस रख लेंगे, GST एप्लीकेबल होगा। एंड सेट अल्टर GST में यस प्रेस करके सारी डिटेल आप फिल कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन और जो भी इसका HSN कोड होगा, टैक्सेबिलिटी में टैक्सेबल एंड इस पर 18% टैक्स अप्लाई होता है, तो 18% टैक्स अप्लाई करते हुए इस टाइप से आप अपने आइटम को क्रिएट कर सकते हैं एंड उसका आइटम कोड जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए मैंने आपको बताया कि कैसे आपको प्रोडक्ट के नेम क्रिएट करने हैं विथ आइटम कोड। अब चलिए देख लेते हैं कि जो हमने क्रिएट किया है वो कहाँ हमें शो होगा। तो गेटवे ऑफ Tally से DIS प्रेस करेंगे तो देखिए नेम ऑफ आइटम में जो हमने क्रिएट किया था वो सारे कोड्स हमें यहाँ पे शो हो रहे हैं। 8425 वो भी हमें शो हो रहा है। सो इस टाइप से आपको अपने आइटम को क्रिएट करना है विथ आइटम कोड के साथ। गेटवे ऑफ Tally से यस प्रेस कीजिए, देखिए स्टॉक समरी ओपन हो गया है। देखिए मैंने यहाँ पे हाईलाइट किया है बेयरिंग, तो यहाँ पे जो हमने ग्रुप क्रिएट किया था वो शो होगा। उस पर जब आप एंटर प्रेस करेंगे तो उसके अंडर आपने जितने भी प्रोडक्ट्स को क्रिएट किया है वो सारे प्रोडक्ट आपको शो होंगे। तो हमने टोटल 4 प्रोडक्ट किए थे क्रिएट, वो चारों प्रोडक्ट हमें यहाँ पे शो हो रहे हैं। अब यहाँ पे आप एक चीज़ नोटिस करेंगे, आपका जो प्रोडक्ट का नेम है वो तो शो हो रहा है, बट जो हमने आइटम कोड क्रिएट किया था वो यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, एफ ट्वेल्व प्रेस करना है, कॉन्फ़िगरेशन करना होगा। तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको शो हो रहा है display name for stock item. तो इस ऑप्शन पे जब आप क्लिक करेंगे तो देखिए कई सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिलते हैं। इन सारे ऑप्शंस को आप अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने सेलेक्ट किया है नेम ओनली। तो जब नेम ओनली आप सेलेक्ट करेंगे एंड इसको सेव करने के बाद देखिए जो आपका प्रोडक्ट का नेम है, सिर्फ यहाँ पे आपका जो प्रोडक्ट का नेम है वही शो हो रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पे जो कॉन्फ़िगरेशन किया था सिर्फ नेम ओनली किया था, इसलिए हमें यहाँ पे सिर्फ अपने प्रोडक्ट का नेम शो हो रहा है एंड आइटम कोड यहाँ पे नहीं शो हो रहा है। अगेन हम चलते हैं एफ ट्वेल्व में एंड उसके बाद देखिए display name for stock item, यहाँ से हम अब ऑप्शन को चेंज कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे हमें चेंज करना है, यहाँ पे सारे ऑप्शंस आपको मिलते हैं तो आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। मैं यहाँ पे अभी ले रही हूँ एलियास एंड नेम। तो एलियास एंड नेम का मतलब क्या हो गया, एलियास मतलब जो हमने आइटम कोड क्रिएट किया था वो, तो आपको पहले एलियास शो होगा एंड उसके बाद प्रोडक्ट का नेम शो होगा। इसको सेव कर लेते हैं। अब देखिए आपको यहाँ पे कुछ चेंजेस शो हो रहा है। अब यहाँ आप देखेंगे तो पहले आपको आइटम कोड शो होगा अपने प्रोडक्ट का एंड उसके बाद में आइटम का जो नेम है, जो आपके प्रोडक्ट का नेम है वो आपको शो हो रहा है। तो इस टाइप से अगर आप आइटम कोड को पहले देखना चाहते हैं एंड प्रोडक्ट का जो नेम है वो बाद में देखना चाहते हैं तो इस टाइप से आप सेटिंग करके कर सकते हैं। अब चलिए फिर से मैं चेंज करके आपको यहाँ पे शो करती हूँ एलियास ओनली। अगर हम इस ऑप्शन को सेलेक्ट करके सेव करते हैं तो देखिए सिर्फ आपको यहाँ पे कोड शो हो रहा है, जो आपने प्रोडक्ट क्रिएट किया था यहाँ पे सिर्फ आपको कोड, आइटम का जो कोड है सिर्फ वही शो हो रहा है एंड यहाँ पे जो प्रोडक्ट का नेम है वो नहीं शो हो रहा है।
तो इस टाइप से आप इसको सेट कर सकते हैं। अगेन हम एफ ट्वेल्व प्रेस करते हैं एंड यहाँ पे ऑप्शन में चेंज कर देती हूँ नेम एंड एलियास। तो देखिए पहले आपको प्रोडक्ट का नेम शो होगा एंड उसके बाद जो आपका आइटम कोड है वो ब्रैकेट में शो होगा। तो यहाँ पे देखिए सेव कर लिया है मैंने। तो जो प्रोडक्ट का नेम है वो हमें पहले शो हो रहा है एंड जो आइटम कोड है देखिए ब्रैकेट में एंड में आपको शो हो रहा है। तो इस टाइप से आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। पहले आपको आइटम कोड रखना है, उसके बाद नेम रखना है या फिर नेम रखना है पहले, आइटम कोड बाद में रखना है। इस टाइप से आप उसकी सेटिंग को कर सकते हैं। अब चलिए एक परचेस की एंट्री करके देखते हैं देखते हैं कि जो हमने प्रोडक्ट क्रिएट किए हैं वो कैसे शो होते हैं इनवॉइस के ऊपर। डेट चेंज कर लीजिए एंड जो सप्लायर का इनवॉइस नंबर है वो आप सेलेक्ट कर लीजिए एंड पार्टी अकाउंट नेम जिस पार्टी से आप परचेस कर रहे हैं उस पार्टी का लेजर आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से हम परचेस का जो लेजर है वो हम सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे परचेस हम सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद देखिए नेम ऑफ आइटम, तो जो भी आपका प्रोडक्ट का नेम है आप यहाँ पे टाइपिंग करके भी सर्च कर सकते हैं अपने प्रोडक्ट को, या फिर जो आइटम कोड है वो भी टाइप करके आप कर सकते हैं सर्च अपने प्रोडक्ट को। क्वांटिटी एंड रेट हम यहाँ पे अप्लाई कर लेंगे। इसी टाइप से सेकेंड प्रोडक्ट को आप सर्च कर सकते हैं, बाय नेम भी सर्च कर सकते हैं एंड बाय कोड भी आप सर्च कर सकते हैं। इस टाइप से क्वांटिटी ऐड कर लीजिए एंड रेट अप्लाई कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए अगर आपके पास ज़्यादा प्रोडक्ट है, नंबर ऑफ़ प्रोडक्ट की रेंज ज़्यादा है, तो आप कोड के थ्रू ईजिली अपने आइटम को सर्च कर सकते हैं। इसके बाद हम इसके ऊपर टैक्स अप्लाई कर लेंगे तो ये कंप्लीट इनवॉइस हो जाएगा। एंड कंप्लीट इनवॉइस होने के बाद अब हम देखते हैं कि इसका जो प्रिंट प्रीव्यू है वो कैसा शो होगा, सो that हमें पता चले कि जो आइटम कोड हमने जनरेट किया था वो कैसे हमें शो होगा। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ से मैं आपको शो करती हूँ जो प्रिंट प्रीव्यू है। प्रिंट प्रीव्यू देखने के लिए प्रिंट पे हम जाएंगे एंड then करेंट पे आपको क्लिक करना है एंड उसके बाद देखिए प्रीव्यू पे आप क्लिक कर लीजिए। यहीं से आप एफ फोर प्रेस करेंगे तो आपका इनवॉइस जो है वो जूम हो जाएगा। अब आप यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करेंगे, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन ऑफ आइटम में आपको प्रोडक्ट का नेम शो हो रहा है। जो हमने आइटम कोड क्रिएट किया था वो यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। तो, तो उसके लिए हमें कुछ कॉन्फ़िगरेशन करना होगा। यहीं से हम कॉन्फ़िगर पे क्लिक करेंगे एंड कॉन्फ़िगर पे क्लिक करने के बाद देखिए वाउचर डिटेल्स के अंडर में सबसे नीचे एक ऑप्शन आप देखेंगे display name for stock item. यहाँ पे आपको एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद देखिए नेम ओनली सेलेक्ट था, इसलिए हमें नेम ओनली शो हो रहा था प्रोडक्ट का। अब यहाँ से आप अपने अकॉर्डिंग सेटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं नेम एंड एलियास कर लेती हूँ सेट एंड यहाँ पे हम सेव कर लेंगे। अब मैं आपको प्रीव्यू शो करती हूँ। यहाँ पे प्रीव्यू पे एफ फोर प्रेस करेंगे। अब देखिए आपको यहाँ पे प्रोडक्ट नेम के बाद में आपने जो आइटम कोड क्रिएट किया था वो आइटम कोड यहाँ पे आपको शो होगा। तो सबसे पहले अगर आप नेम एंड एरियाज का ऑप्शन चूज़ करते हैं तो आपको पहले प्रोडक्ट का नेम शो होगा एंड उसके बाद आपको आइटम का जो कोड है, जो प्रोडक्ट का कोड है वो शो होगा। उसके बाद अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं, अगेन कॉन्फ़िगर पे जाइए एंड उसके बाद display name for stock item, यहाँ से आप एलियास प्लस नेम करेंगे एंड सेव कर लेंगे। तो आपको यहाँ पे अगेन प्रीव्यू पे चलिए एंड देखते हैं कि अब क्या शो होगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे सबसे पहले आपको आइटम कोड शो होगा एंड उसके बाद आइटम का जो डिस्क्रिप्शन है वो आपको शो होगा। तो इस टाइप से आप अपने अकॉर्डिंग कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हैं, क्या आपको पहले मेंशन करना है एंड क्या आपको बाद में मेंशन करना है, या फिर आपको सिर्फ नेम ही प्रोडक्ट का रखना है। सो इस टाइप से मैंने आपको यहाँ पे बताया। चलिए एक और एंट्री करके मैं आपको बताती हूँ सो दैट कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। सप्लायर्स का इनवॉइस नंबर रख लीजिए एंड जिस पार्टी से आप परचेस कर रहे हैं उस पार्टी का लेजर सेलेक्ट कर लीजिए। अब यहाँ पे देखिए मैं प्रोडक्ट को कोड से सर्च कर रही हूँ, जो मुझे कोड याद है इसलिए मैं कोड से सर्च कर रही हूँ। मैंने एट फोर टू फाइव सर्च किया तो देखिए इलेक्ट्रिकल विंच हमें शो हुआ। क्वांटिटी एंड रेट अप्लाई कर लेंगे, उसके बाद हम जीएसटी अप्लाई कर लेंगे। सो इस टाइप से हमने इनवॉइस बना लिया। अब चलिए प्रिंट पे चलते हैं एंड देन करेंट पे चल के प्रिंट प्रीव्यू हम देख लेते हैं। तो यहाँ से एफ फोर प्रेस करेंगे तो देखिए आपको यहाँ पे प्रोडक्ट का नेम शो हो रहा है, क्योंकि हमने नेम ओनली सेलेक्ट किया हुआ था इसलिए आपको यहाँ पे नेम शो हो रहा है। तो देखिए display name for stock item, यहाँ पे नेम ओनली सेलेक्ट था तो यहाँ पे हम चेंज कर लेते हैं। अगेन हम प्रीव्यू पे जाते हैं एंड यहाँ पे मैं एफ फोर प्रेस करके आपको शो करती हूँ। देख यहाँ देखिए आपको शो हो रहा है, पहले आपको आइटम का नेम शो होगा एंड उसके बाद आइटम का कोड शो होगा। तो इस टाइप से आप अपने अकॉर्डिंग कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि कैसे आपको अपने प्रोडक्ट का आइटम कोड या फिर पार्ट कोड को जनरेट करना है एंड कैसे उसको इनवॉइस के ऊपर अप्लाई करके उसको देखना है, वो मैंने आपको इस वीडियो में बताया। आप भी इस टाइप से सक्सेसफुली अपने आइटम का पार्ट कोड या फिर आइटम कोड को जनरेट कर सकते हैं।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट करना ना भूलिएगा। टैली एंड अकाउंट से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस के लिंक वहाँ प्रोवाइड कर दूंगी, आप सारे वीडियोस को वॉच आउट कर सकते हैं। आप मेरे चैनल को सर्च भी कर सकते हैं। मेरे चैनल का नेम है Suman Education hub. वहाँ आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। प्लेलिस्ट आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। देखिए प्लेलिस्ट क्या होता है, इन शॉर्ट में मैं आपको बता देती हूँ। प्लेलिस्ट में देखिए किसी भी एक पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड जितने भी वीडियोस मैंने बनाए हैं उन सारे वीडियोस को मर्ज करके मैंने एक प्लेलिस्ट बनाया है। तो प्लेलिस्ट काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके लिए, आप प्लेलिस्ट वॉच आउट कर सकते हैं। टैली एंड अकाउंट से रिलेटेड छोटे से छोटे एंड बड़े से बड़े हर टॉपिक को कवर करने की मैंने अपने वीडियोस में कोशिश की है, स्टिल कर रही हूँ एंड इन फ्यूचर में भी मैं करती रहूँगी। बस आप सभी लोग का साथ एंड आप सभी लोग का सपोर्ट मुझे चाहिए। आई विश ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही है। अगर हेल्पफुल रही है तो एक छोटा सा काम करते हुए जाइएगा, मेरे चैनल को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
Thank you and keep watching my videos.